अब बात करते हैं कसरावत की जहां प्रदेश के विख्यात किसान और सहकारिता के पित्र पूरुस कहे जाने वाले मध्य प्रदेश के पूर्व उपमुखे मंत्री स्वर्गिये सुभास यादव की नवी पुन्नेती थी बोरावा इस्तित यादव निवास पर मनाई जाएग इस अबसर पर बोरावा पहुचे रावत पूरा सरकार द्वारा बोरावा गाओं में स्थापित सेक्षणिक संस्थानों का अवलोकन करते हुए कहा कि यह निमाण मालवा अंचल में संपूर्न सिक्षा का सबसे बड़ा आधुनिक सर्विस विधायुक्त केंद्र है उन्हो ने यहां के सेक्षणिक संस्थाओं में गरीबों और किसानों के बेटे बेटियों को रोजगार और नमुक्ष सिक्षाक देने पर खुशी जाहिर की पूर्व केंद्री क्रिसी राज्यमंत्री अरुड यादो ने सनिवार को सुबह रावत पुरा सरकार को इंजिनिरिंग कॉलेज, फॉर्मेसी कॉलेज, बीएड, एमेड कॉलेज, म्सी ए कॉलेज, प्रिय दर्शनी पबलिक स्कूल और सहकारी सक्कर कार खाने का अवलोकन कर आया, उन्होंने बताया कि हमारे हां निमार अंचल के गरीबों और किसानों के बच्चों को बेहतर से बेहतर तकनीकी सिक्षा प्रदान की जा रही है स्वर्गिये सुभास यादव की नवमी पुन्यतिति के अबसर पर अरुण यादव और परजनों के द्वारा नर्वदा तट एवं इस्थित साली वाहन मंदिर पर धार्मिक अनुष्ठान भी संपन निकर आया विराट 24 के लिए कसरावत से प्रकास कर्मा की रिपोर्ट और कल सुभा ब्रह्म पूजन और सर्भोज का आयजन रखा है जिसमें हमने समस्त चेत्र के जो हमारे आश्रम के गुरू लोग है उनको बुलाया है उनका स्वागा सत्कार होगा और महराजी का प्रवचन होगा और उसके साथी सर्भोज का आयजन की आया है अब यह इतना लंबा गारिकाल उनका इहां पर रहा है और पूरे जिमार्ट शेत्र के और प्रदेश भर के साथी कल यहां पहुंचेंगे महराजी खुद ही बहुत सारे सिक्षन संस्तान चलाते हैं लगवा उनके आश्रम जो है प्रदेश भर में और चटीजगर में 20,000 से ज्यादा बच्चे उनके संस्तानों पढ़ते हैं उनका आशिरवाद कलम को मिलने वाला है और हो सकता है कि उनकी कुछ इच्छा होगा इस मुझा उनके झाला है wsबार में लुड़ते हैं अMatav होगा